नमस्कार बच्चों। बच्चों, आज हम करेंगे NCERT की सातवीं कक्षा की संस्कृत पुस्तक रुचिरा भाग दो के तृतीय पाठ स्वावलंबनम का हिंदी अनुवाद। तो सबसे पहले हम स्वावलंबनम शब्द को समझ लें कि स्वावलंबनम का अर्थ क्या होता है। स्वावलंबनम अर्थात आत्मनिर्भर या आत्मनिर्भरता, या इंग्लिश में हम ये कह सकते हैं सेल्फ डिपेंडेंट। और हम ये भी कह सकते हैं कि जो अपने कार्यों को स्वयं करता है, अपने कार्यों के लिए अपने ऊपर ही आश्रित रहता है, ऐसे व्यक्ति को हम स्वावलंबी कहते हैं। इस पाठ के प्रारंभ में दिया गया है संख्यावाची शब्दाः तद एतत् शब्दौ च, अर्थात इस पाठ में अधिकतर संख्यावाचक शब्दों का प्रयोग किया गया है। इसके साथ साथ तद और एतत् इन दो सर्वनाम शब्दों का प्रयोग हमें इस पाठ के अंतर्गत प्राप्त होगा। यहाँ पर आप देखेंगे कि दो चित्र दिखाई दे रहे हैं। एक चित्र में बहुत बड़ा सा घर है और दूसरे चित्र में बड़ा साधारण सा घर है। इस चित्र में ये जो बच्चा है इसका नाम है श्रीकंठ, जिसके माता-पिता अमीर हैं। और इस घर में जो ये बच्चा है इसका नाम है कृष्णमूर्ति, जो कि एक साधारण से परिवार का बच्चा है, किसान पति पत्नी का बच्चा है। तो इन दोनों की दोस्ती पर आधारित है ये पाठ। इन दोनों के बीच में क्या बातचीत होती है, इसी पर आधारित इस पाठ का हिंदी अनुवाद हम प्रारंभ करते हैं। कृष्णमूर्ति ही श्रीकंठश्च मित्रे आस्ताम। कृष्णमूर्ति ही कृष्णमूर्ति, श्रीकंठः और च, इन दोनों की यहाँ पर संधि हुई है क्योंकि बच्चे का नाम जो है वो है श्रीकंठः। तो श्रीकंठ मित्रे आस्ताम दोनों मित्र थे। कृष्णमूर्ति और श्रीकंठ मित्र थे। श्रीकंठस्य पिता, श्रीकंठ के पिता समृद्ध आसीत। समृद्ध का मतलब क्या होता है? धनी थे, अमीर थे। श्रीकंठ के पिता अमीर थे, अतः इसलिए तस्य उनके भवने भवन में सर्वविधानी, सर्वविधानी सभी प्रकार के सुख साधनानी आसन, सुख साधनानी यानी सुख के साधन आसन थे। श्रीकंठ के पिता धनी थे, इसलिए उनके भवन में, उनके घर में सभी प्रकार के सुख के साधन थे। तस्मिन विशाले भवने, तस्मिन उनके, विशाले विशाल बहुत बड़े, भवने भवन में या इमारत में, चत्वारिंशत, चत्वारिंशत होता है चालीस यानी फोर्टी। स्तंभा आसन, स्तंभा हम कहते हैं खंभों को। जैसे आप यहाँ देखेंगे ये जो पिलर्स दिख रहे हैं, ये जो पिलर्स हैं इन्हें हम खंबे कहते हैं।
तो उनके विशाल भवन में चालीस खंबे थे, यानी उनका घर इतना बड़ा था जिसमें चालीस पिलर थे, फोर्टी पिलर्स लगे हुए थे। तस्य उसके अष्टादश, अष्टादश का अर्थ है अठारह, प्रकोष्ठेषु, प्रकोष्ठेषु यानी कमरों में, पंचाशत गवाक्षः, पंचाशत यानी पचास, गवाक्षः यानी खिड़कियां, अठारह कमरों में पंचाशत गवाक्षः पचास खिड़कियां, चतुश्चत्वारिंशत द्वाराणि, चतुश्चत्वारिंशत, चत्वारिंशत का मतलब होता है चालीस, और चतुः, चतु लग गया तो क्या बन गया, यानी चार प्लस चालीस कितना हो जाएगा, चौवालीस। द्वाराणि चौवालीस दरवाजे, षट त्रिंशत, षट यानी छः, त्रिंशत यानी तीस, तो षट त्रिंशत यानी छत्तीस, छत्तीस विद्युत व्यजनानि च आसन, विद्युत यानी बिजली, व्यजनानि यानी पंखे, च यानी और, और आसन यानी थे। तो उनके अट्ठारह कमरों में पचास खिड़कियां और चौवालीस दरवाजे और छत्तीस बिजली के पंखे थे। तत्र वहाँ, दश दस, सेवकाः सेवक या नौकर, निरंतरम, निरंतरम यानी निरंतर लगातार, कार्यम कुर्वन्ति स्म, कार्यम, कार्यम यानी कार्य करते रहते थे। परम परंतु, कृष्णमूर्तेः परंतु कृष्णमूर्ति, माता पिता च परंतु कृष्णमूर्ति के माता और पिता, निर्धनो कृषक दंपत्ति, निर्धनो यानी गरीब, कृषक दंपत्ति किसान पति पत्नी थे, परंतु कृष्णमूर्ति के माता पिता निर्धन किसान पति पत्नी थे। तस्य गृहम, तस्य गृहम उनका, गृहम यानी घर, उनका घर, आडंबर विहीनम, आडंबर विहीनम यानी बिना दिखावे के ही, साधारण च आसीत बिना दिखावे वाला और साधारण था, यानी उनके घर में कोई भी दिखावटी सामान नहीं था। तो एक बार हम इसका पूरा अनुवाद दोबारा से कर लेते हैं। कृष्णमूर्ति ही श्रीकंठश्च मित्रे आस्ताम, कृष्णमूर्ति और श्रीकंठ दो मित्र थे। श्रीकंठस्य पिता समृद्धः आसीत्, श्रीकंठ के पिता धनी थे। अतः इसलिए तस्य भवने सर्वविधानि सुख साधनानि आसन, इसलिए उनके भवन में या उनकी इमारत में सभी प्रकार के सुख के साधन थे। तस्मिन् विशाले भवने उनके विशाल घर में चत्वारिंशत् स्तंभाः आसन, चालीस खंबे थे। तस्य अष्टादश प्रकोष्ठेषु उनके अठारह कमरों में पंचाशत गवाक्षः पचास खिड़कियां, चतु चतुश्चत्वारिंशत् द्वाराणि चौवालीस दरवाजे, षट्त्रिंशत् विद्युत व्यजनानि च आसन।
और छत्तीस बिजली के पंखे थे। तत्र दश सेवकाः निरंतरं कार्यं कुर्वन्ति स्म। वहाँ दस नौकर लगातार काम करते रहते थे। परम कृष्णमूर्तेः माता पिता च निर्धनो कृषक दंपत्ति। परंतु कृष्णमूर्ति के माता और पिता गरीब किसान पति पत्नी थे। तस्य गृहम उसका घर आडंबर विहीनम साधारणच्च आसीत्। उसका घर आडंबरों से रहित यानी बिना दिखावे के और साधारण था, यानी दिखावे वाले सामान से रहित और साधारण था। एकदा श्रीकंठः, एकदा यानी एक बार, श्रीकंठः श्रीकंठ, तेन सह, तेन उसके सह साथ, प्रातः सुबह नववादने नौ बजे तस्य गृहम आगच्छत, उसके घर गया। एक बार श्रीकंठ उसके साथ सुबह नौ बजे उसके घर गया। तत्र वहाँ कृष्णमूर्ति ही कृष्णमूर्ति तस्य माता पिता च और उसके माता पिता ने, वहाँ कृष्णमूर्ति और उसके माता पिता ने स्वशक्तया स्वशक्तया अपनी शक्ति के अनुसार, अपने सामर्थ्य के अनुसार श्रीकंठस्य आतिथ्यम अकुर्वन्। श्रीकंठस्य श्रीकंठ का आतिथ्यम अतिथि अतिथि सत्कार अकुर्वन् किया। वहाँ कृष्णमूर्ति और उसके माता पिता ने अपनी शक्ति के अनुसार श्रीकंठ का आतिथ्य सत्कार किया। एतत् दृष्ट्वा यह देखकर श्रीकंठः अकथयत। श्रीकंठ ने कहा, यह देखकर श्रीकंठ ने कहा, मित्र अहम भवताम सत्कारेण संतुष्टो अस्मि। मित्र मैं भवताम आपके सत्कारेण सत्कार से संतुष्टो अस्मि, संतुष्ट हूँ। श्रीकंठ ने यह देखकर श्रीकंठ ने कहा, मित्र मैं आपके अतिथि सत्कार से संतुष्ट हूँ या बहुत खुश हूँ। केवलम इदमेव मम दुखम, केवलम केवल इदमेव यह ही मम दुखम मेरा दुख है, मुझे दुख मतलब मुझे ये दुख दे रहा है। यत की तव गृहे तुम्हारे घर में एको अपि भृत्यः ना अस्ति, एक भी नौकर नहीं है। वो कहता है केवल एक ही मुझे दुख है कि तुम्हारे घर एक भी नौकर नहीं है। मम सत्काराय मेरे सत्कार के लिए, मेरे अतिथि सत्कार के लिए भवताम बहु कष्टम जातम, आप लोगों को, भवताम आप लोगों को बहु कष्टम बहुत कष्ट जातम हो रहा है। मम गृहे तु, मम मेरे गृहे घर में, तू तो बहवा कर्म करा संति, मेरे घर में तो बहुत से नौकर हैं।
तदा तब कृष्णमूर्ति ही अवदत, तब कृष्णमूर्ति ने कहा, मित्र ममापि अष्टौ कर्मकराः सन्ति, मेरे भी आठ नौकर हैं। ते च और वे हैं द्वौ पादौ दो पैर, द्वौ हस्तौ दो हाथ, दो हाथ, द्वे नेत्रे दो आंखें, द्वे श्रोते और दो कान। इसका अनुवाद हम एक बार और कर लेंगे। एक बार श्रीकंठ उसके साथ सुबह नौ बजे उसके घर गया। वहां कृष्णमूर्ति और उसके माता-पिता ने अपनी शक्ति के अनुसार श्रीकंठ का अतिथि सत्कार किया। यह देखकर श्रीकंठ ने कहा, मित्र, मैं आपके अतिथि सत्कार से संतुष्ट हूँ। केवल यह ही मुझे दुख है कि तुम्हारे घर एक भी नौकर नहीं है। मेरे सत्कार के लिए आप लोगों को कष्ट करना पड़ रहा है। मेरे घर तो बहुत से नौकर हैं। तदा तब कृष्णमूर्ति बोला, मित्र, मेरे भी आठ नौकर हैं और वो हैं दो पैर, दो हाथ, दो आंखें और दो कान। तो यहाँ पर आपने देखा कि इन दोनों गद्यांशों में पहले गद्यांश में श्रीकंठ के घर का वर्णन किया गया है कि उसका घर कितना बड़ा है, उसके घर में चालीस खंबे हैं, पचास खिड़कियां हैं और छत्तीस बिजली के पंखे हैं। तो उसका घर इतना बड़ा है कि उसके घर में सारे सुख के साधन हैं। लेकिन जो श्री कृष्णमूर्ति है वो एक गरीब परिवार से है, उसके माता-पिता किसान हैं। और एक दिन श्रीकंठ कृष्णमूर्ति के साथ सुबह उसके घर आया और उसने देखा कि उसके घर में तो कोई भी नौकर नहीं है और कृष्णमूर्ति के माता-पिता और कृष्णमूर्ति ही उसका अतिथि सत्कार कर रहे हैं। तो श्रीकंठ ने कहा कि मित्र, मुझे सिर्फ यही दुख लग रहा है तुम्हें देखकर कि तुम्हारे घर एक भी नौकर नहीं है, लेकिन मेरे घर तो बहुत सारे नौकर हैं। तो कृष्णमूर्ति ने कहा कि नहीं दोस्त, मेरे भी आठ नौकर हैं और वो हैं दो पैर, दो हाथ, दो आंखें और दो कान। एते प्रतिक्षणम मम सहायका, ये प्रतिक्षणम यानी हर पल, मम सहायका मेरे सहायक हैं, ये हर पल मेरे सहायक हैं। किंतु तव भृत्याः, परंतु तव भृत्याः तुम्हारे नौकर तो सदैव सर्वत्र च उपस्थिता भवितुम न शक्नुवन्ति। किंतु यानी परंतु, तव भृत्या तुम्हारे नौकर, सदैव हमेशा ही, सर्वत्र हर जगह, च और, उपस्थिता उपस्थित, भवितुम न शक्नुवन्ति यानी उपस्थित नहीं हो सकते हैं।
ये हर पल मेरे सहायक हैं, परंतु तुम्हारे नौकर हमेशा ही और हर जगह उपस्थित नहीं हो सकते हैं। त्वम तु, तुम तो स्वकार्याय, अपने कार्यों के लिए भृत्याधीनः, नौकरों के अधीन हो। तुम तो अपने कार्यों के लिए नौकरों के अधीन हो, यानी नौकरों पर डिपेंडेंट हो। यदा यदा ते अनुपस्थिता, यदा यदा जब जब, ते वे सब, अनुपस्थिता अनुपस्थित होते हैं या एब्सेंट होते हैं या नहीं आते हैं, तदा तदा तब तब, त्वम कष्टम अनुभवसी, तुम कष्ट का अनुभव करते हो। जब जब तुम्हारे नौकर नहीं आते हैं तब तब तुम कष्ट का अनुभव करते हो, क्योंकि जो नौकरों के आदी हो जाते हैं उन्हें खुद काम करने की आदत नहीं होती और जिस दिन उनके नौकर नहीं आते उस दिन उन्हें परेशानी अनुभव होती है। स्वावलंबने तु सर्वदा सुखमेव, स्वावलंबन में यानी आत्मनिर्भर होने में तो हमेशा सुखमेव सुख ही है। न कदापि कष्टम भवति, कभी भी कष्ट नहीं होता। यहाँ पर कृष्णमूर्ति ये बताता है कि तुम तो अपने नौकरों के अधीन हो, लेकिन मैं तो अपने शरीर के अंगों के अधीन हूँ और मेरे शरीर के जो अंग हैं वो मेरे ऊपर ही, मतलब वो मेरे सहायक हैं। हर वक्त हर पल मुझे जब उनकी आवश्यकता होती है मैं उनका प्रयोग कर सकता हूँ। लेकिन तुम्हारे नौकर तो कभी भी अनुपस्थित हो सकते हैं, कभी भी छुट्टी ले सकते हैं, लेकिन मेरे जो शरीर के हिस्सा है, जो मेरे शरीर के अंग हैं, वो तो कभी छुट्टी नहीं ले सकते। तो वो कहता है कि मैं आत्मनिर्भर हूँ, तो आत्मनिर्भर जो व्यक्ति होता है वो तो हमेशा सुखी होता है और उसे कभी भी कोई कष्ट नहीं होता। तो एक बार यहाँ से हम इसका अनुवाद दोबारा कर लेते हैं। एते प्रतिक्षणम मम सहायका, ये हर पल मेरे सहायक हैं, किंतु तव भृत्यः, परंतु तुम्हारे नौकर, सदैव सर्वत्र च उपस्थिता भवितुम न शक्नुवन्ति, किंतु तुम्हारे नौकर हमेशा ही और हर जगह उपस्थित नहीं हो सकते। त्वं तु स्वकार्याय भृत्या आधीना, तुम तो अपने कार्यों के लिए नौकरों के अधीन हो। यदा यदा ते अनुपस्थिता, जब जब वे अनुपस्थित होते हैं, तदा तदा त्वं कष्टम अनुभवसी, तब तब तुम कष्ट का अनुभव करते हो। स्वावलंबने तु सर्वदा सुखमेव, आत्मनिर्भरता में तो हमेशा सुख ही है। न कदापि कष्टम भवति, कभी भी दुख नहीं होता। श्रीकंठः अवदत्, श्रीकंठ ने कहा, मित्र, तव वचनानि, तुम्हारे वचनों को, श्रुत्वा सुनकर, मम मनसी, मेरे मन में, महती प्रसन्नता, बहुत प्रसन्नता, खुशी जाता हुई है। श्रीकंठ ने कहा, मित्र, तुम्हारे वचनों को सुनकर मेरे मन में बहुत प्रसन्नता हुई है। अधुना अब, अहमपि मैं भी, स्वकार्याणि अपने कार्यों को स्वयमेव स्वयं ही कर्तुम इच्छामि करना चाहता हूँ। अब मैं भी अपने कार्यों को स्वयं ही करना चाहता हूँ। भवतु अच्छा सार्ध द्वादश वादनम इदम। अब सार्ध यानी आधा होता है, द्वादश यानी बारह और वादनम यानी समय के लिए प्रयोग किया जाता है। तो सार्ध द्वादश वादनम यानी साढ़े बारह बज गए हैं। अच्छा साढ़े बारह बज गए हैं। सांप्रतम अब गृहम घर चलामी चलता हूँ। अब घर चलता हूँ, अब मैं घर चलता हूँ। तो एक बार दोबारा सुन लीजिए। श्रीकंठ ने कहा, मित्र, तुम्हारे वचनों को सुनकर मेरे मन में बहुत प्रसन्नता हुई। अब मैं भी अपने कार्यों को स्वयं करना चाहता हूँ। अच्छा साढ़े बारह बज गए हैं, अब मैं घर चलता हूँ। तो यहाँ आपने देखा कि दो मित्र हैं, एक है श्रीकंठ और एक है कृष्णमूर्ति। श्रीकंठ नौकरों पर डिपेंडेंट है और कृष्णमूर्ति अपने आप पर निर्भर है, यानी आत्मनिर्भर है। और उसने अपने मित्र श्रीकंठ को भी आत्मनिर्भर बनने की प्रेरणा दी। तो बच्चों, हर व्यक्ति को हमेशा आत्मनिर्भर बनना चाहिए, क्योंकि जो व्यक्ति आत्मनिर्भर होता है वो हमेशा सुखी होता है और उसे कभी भी कष्ट नहीं होता। तो बच्चों, आज हमने स्वावलंबनम का हिंदी अनुवाद किया। ये इस पाठ का भाग एक था और इसके भाग दो के अंतर्गत हम पाठ के अभ्यास प्रश्नों को करेंगे। धन्यवाद।